सिर्फरे आशी को रास नहीं आई दिलरुपा की सगाई चाकू से छलनी किया दिलरुपा का शरीर फिर पस्तावे में खुद भी किया आत्महत्या तुम मेरी नहीं कोई बात नहीं एक तरपा ही सही तेरी याद में हम आबाद रहेंगी एक तरफा आशिक की बातों में छुपी गहराई का अंदाजा आपको इस वारदात के से रूबर होने पर लग जाएगा वारदात राजस्तान के जोदपुर जिले से है जहां एक सिर्फर आशिक अपने प्यार को पाने के लिए एक फैसला ले लेता है जिसे सोचने भर से रूप काप उठती है दरसल सिर्फर आशिक का नाम हेमंत है जो पेशे से कपड़ा व्यापारी है हेमंत और लक्षिता नाम की उसकी प्रेमी का करीब पांच सालों से एक दूसरे के साथ प्रेम का रिष्टा निभा रहे थे जोदपुर से लोकी बढ़ाई कर रही लक्षिता एक होनहार चात्रा थी बेटी की 25 साल के होने पर घर वाले लक्षिता की सगाई अपनी विरादरी में तैय कर देते हैं लक्षिता को यह बाद अपने प्रेमी हेमंत को बताना एक कथिन काम लगता है जिस वज़े से वो हेमंत से एक शांत जगह पर मिलने की बात कहती है और दोनों जोदपूर के एक होटल में जाने का फैसला रहे थे हैं होटल पहुँचकर लक्षिता प्रेमी से सगाई की बात करती है जैसे ही हमंत यह बाद सुनता है वो खुद पर आपाखो देता है सनत से भरा हेमंत प्रेमीका के शरीर पर चाकू से इसकदर वार करता है जैसे वो उसे प्रेम नहीं बलकी सालो पुरानी दुश्मनी का बदला ले रहा हो एक के बाद एक हेमंत लक्षिता के शरीर पर चाकू से तब तक वार करता है जब तक वो मौत को गले नहीं लगा लेती है कुछ समय बाद तब हेमंद का गुसा शान्त होता है तो उसे अंदाजा होता है कि उसने क्या कर दिया खुद की कर्टूतों पर हेमंद को इसकदर पस्तावा होता है कि वो खुद भी जान देने का तैंकर लेता है और जोदपुर के मंडोर रेलवे स्टेशन पर वो आत्म हत्या कर लेता है